हेलो दोस्तों, आज के इस video का टॉपिक है कि किसी भी कंपनी का gas lighter जब ख़राब हो जाती है तो आप कैसे उसको रिपेयर कर सकते हो। जो कोई भी gas lighter जब हम लोग ख़रीदते हैं तो वो साल छः महीने में ख़राब हो ही जाता है और ऐसी स्थिति में हमें दूसरी नई लाइटर ख़रीदनी पड़ती है। तो यही जानते हैं कि आप कोई भी ख़राब gas lighter को कैसे घर पे ही ठीक कर सकते हो, वो भी बिना किसी औजार का। तो ये है एक gas lighter जो कि ख़राब हो गया है और आइए जानते हैं कि इसको कैसे हम लोग ठीक कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से ठीक कर सकते हैं दोस्तों इसको बिना किसी बिना किसी औजार का। बट मैं इसमें कुछ ऐसे औजार का उपयोग कर रहा हूँ जो आपके घर पे निश्चित है कि मिलेगा। ये एक कंपास का चांप है, तो आपके घर पे यदि कोई बच्चे होंगे तो उसके कंपास से ये आपको मिल सकता है, या फिर आप सेफ्टी पिन वगैरह का उपयोग कर सकते हो। ये देखो, जहाँ जहाँ पे आपको नमी और कार्बन दिखेगा वहाँ वहाँ से आपको कार्बन इस तरह से निकाल देना है। ये जो लाइटर ख़राब होती है दोस्तों, ये सिर्फ नमी के कारण ख़राब होता है। gas lighter का जब हम लोग यूज करते हैं, महिलाएं जब यूज करती है तो ख़ासतौर से ये जब भींग जाता है उसके वजह से इसमें आटा वगैरह का डस्ट, आटा और आटा का डस्ट वगैरह इसमें लग जाता है और नमी के कारण इसके अंदर जो शॉर्ट सर्किट होती है, सामने इसका जो मेटल रॉड है उसी से करंट जनरेट होता है और जब इसके चारों ओर बॉडी में नमी आ जाती है तो वो करंट शॉर्ट कर जाता है। इसके वजह से ये स्पार्क करना बंद कर देती है। ये देखो, ये पीछे का भी कवर इसका ओपन हो रहा है, बट इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, इसे हम फिर से लगा देंगे। और यहाँ पे भी देखो बहुत सारा कार्बन लगा हुआ है, तो इस कार्बन को सबसे पहले हम चाँप की मदद से हटाएंगे। ये देखो, इस तरह से चाँप की मदद से हटाएंगे। और चाहो तो आप इसे ओपन भी कर सकते हो, बट ओपन करके कुछ फ़ायदा है नहीं। इस तरह से इसके, इसको प्लास की सहायता से थोड़ा-थोड़ा करके इस तरह से पीटेंगे इसके ऊपर, ताकि जो भी इसमें नमी और डस्ट हो वो निकल जाए। इसके अंदर एक स्प्रिंग होती है, यदि ये अंदर जाके रुक जाए तो फिर हम इसे ओपन करेंगे और स्प्रिंग को खींच के सीधा करेंगे, बट ये ऐसा हुआ नहीं है दोस्तों, इसमें कुछ भी हिडन नहीं है। अब जो है मेन पॉइंट यहाँ से ही स्पार्क होता है और ये देखो इसके चारों ओर जो छेद है इसी से धूल मिट्टी इसके अंदर जाता है और जो भी खाने पीने के सामान का ही डस्ट इसके अंदर जाता है और उसके बाद नमी इसमें बनती है और ये जो स्पार्क यहाँ से निकलता है वो शॉर्ट कर जाता है और फिर इससे गैस जलना बंद हो जाता है। और वैसी स्थिति में दूसरा लाइटर ख़रीदना पड़ता है, बट ये आसानी से ठीक हो जाएगा। कोई भी आप लाइटर पे ये ट्रिक अपना सकते हो, इसमें कुछ भी मिरेकल नहीं है, बहुत ही आसान है। नमी के कारण शॉर्ट कर जा कर जा रहा है इसका स्पार्क, और अगर आप उस नमी को किसी भी तरह से हटा दोगे तो वो ठीक हो जाएगा। ये देखो, जब मैं इसको इस तरह से पीट रहा हूँ, हल्का हल्का इस पर ठोक रहा हूँ, तो ये देखो कितना सारा डस्ट निकल रहा है। तो हमें पूरी इत्मीनान से इसके चारों ओर जो भी मैल जमा है उसे हटा देना है। और ये देखो, ये थोड़ा टेढ़ा भी हो गया है। यदि बीच का जो स्पार्किंग पॉइंट है उसका और उसके बॉडी के बीच का डिस्टेंस सही नहीं रहेगा तो भी ये स्पार्क नहीं करेगा। तो ये भी हमें ध्यान देना है कि ये डिस्टेंस इसका बना हुआ रहे। और अब सबसे पहले हमें ये जो इसका स्पार्किंग पॉइंट है इसको पूरी तरह साफ़ कर देना है। किसी भी तरह से आप चाहो तो एक ब्लेड के टुकड़े करके भी इसको साफ़ कर सकते हो। जैसा कि हमने थंबनेल में लिखा है कि बिना किसी औजार के ठीक कर रहे हो, बट हमने कुछ औजार का उपयोग किया है जैसे प्लास वगैरह का, बट प्लास नॉर्मली सभी घर में होता है। आपको इसमें स्पेशल कोई भी औजार नहीं लग रहा है, जैसे कोई भी रेंच वगैरह का उपयोग मैंने नहीं किया। और आपको ध्यान देना है जब आप काम करो तो ये देखो, जैसे कि मुझे थोड़ा सा लग गया मेरी उंगली में। तो दोस्तों आप कोई भी काम करो, इलेक्ट्रिकल्स, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक्स और कोई भी ये अगर इस तरह चाँप वगैरह नुकीली चीज़ों का भी इस्तेमाल करते हो तो आपको ध्यान रखना है कि हाथ वगैरह नहीं लगे, नहीं तो इससे छोटी मोटी दुर्घटना हो सकती है। बहुत बड़ी दुर्घटना तो इससे नहीं हो सकती है, बट छोटी भी दुर्घटना हो सकती है। तो इस तरह से इसके चारों ओर जो छेद है इसमें आप प्लास को डाल के इस तरह से आगे पीछे करोगे झटके के साथ, तो इसके अंदर का जो भी डस्ट है और जो भी कार्बन इसके अंदर जमा हुआ है और नमी है वो हट जाएगा। और यकीन मानो ये हटते ही ये ठीक भी हो जाएगा। मैंने कई बार इसको ठीक किया है और आज जब ये ख़राब हुआ तो मैंने सोचा क्यों ना इसका एक वीडियो बना दिया जाए। ये देखो ये ठीक भी हो गया। इतना ही आसानी से आप कोई भी लाइटर को ठीक कर सकते हो दोस्तों, इसमें कुछ भी हिडन नहीं है, ये बहुत ही सिंपल बात है। इसके अंदर जो गंदा जमा था उसे हमने हटा दिया और ये काम करना शुरू कर दिया, बस इतना ही है। और दोस्तों अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि हमारे चैनल पे जो दर्शक हैं उसमें से 98% लोग लगभग सब सब्सक्राइब नहीं कर रहा है। मैंने कम्युनिटी पोस्ट पे इसका पोस्ट भी डाला था। तो दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करो सब्सक्राइब, और अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हो। मैं अप्रॉक्स सभी कमेंट का जवाब ज़रूर देता हूँ। अभी अभी हमने दोस्तों मेटल कटर पे भी वीडियो डाला है, तो अगर नहीं देखा है तो देख लो। और वाई टी technical एक हमारा दूसरा चैनल है, अगर आप चाहो तो वो चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हो, डब्ल्यू एच वाई टी और technical ये चैनल का नाम है, तो उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। उस पर भी आपको टेक और सब्सक्राइब फाइनेंशियल संबंधी वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। और ये दोस्तों ठीक हो गया है, मैंने इसे एक फ़ाइल की सहायता से साफ़ कर दिया घस के, ये देखो। और ये बिल्कुल पहले के मुताबिक काम कर रहा है, क्योंकि इसके अंदर कुछ भी ऐसा घिसने के लिए होता नहीं है। बहुत ही इजी ट्रिक्स है ये, तो आप भी अपनाओ। अगर आपके घर पे भी लाइटर ख़राब है तो सौ डेढ़ सौ रुपये तो बच ही जाएंगे ये ट्रिक्स से आपके। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो यदि पसंद आया तो आप हमारे चैनल को ज़रूर करो सब्सक्राइब। और ड्रिल और मेटल कटर का भी वीडियो डाला है, अगर नहीं देखा है अभी तक तो वो वीडियो भी ज़रूर देखो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।